Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट रिमाइंडर शेयर करने वाला हूं जो कि AIIMS CRE entrance exam 2023 के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से रिलेटेड है। तो आपको जैसे कि पता होगा फर्स्ट दिसंबर 2023 इसकी लास्ट डेट थी रजिस्टर करने की, बट पाँच बजे के बाद जब डेडलाइन कंप्लीट हो गई थी उसकी, तो उसके बाद एक नोटिस और पब्लिश किया गया था AIIMS की तरफ से, जिसमें ये बोला था कि भाई जिसका भी फॉर्म इनकम्प्लीट है तो वो थर्ड ऑफ दिसंबर तक कंप्लीट कर सकता है। ठीक है, तो आज जो है थर्ड ऑफ दिसंबर है, शाम के पाँच बजे से पहले पहले आप अपना फॉर्म कंप्लीट कर लो। जिसका भी फॉर्म अभी तक अधूरा है, जिसने भी अपनी पेमेंट वगैरह नहीं करी थी, पेमेंट नहीं हो रही तो फिर भाई आपको ट्राई बार बार करना पड़ेगा। ठीक है, मैंने आपको बोला भी था कि आप जो है मतलब एक्सिस बैंक, आईसीआईसीआई बैंक या एचडीएफसी बैंक या बैंक ऑफ बड़ौदा, इनमें से किसी बैंक के क्रेडिट या डेबिट कार्ड से कर सकते हो, because इनका जो सक्सेस रेट रहता है पेमेंट का वो काफी ज्यादा रहता है। ठीक है, तो पेमेंट अपनी पूरी कर लो। बाकी जिस जिसका पेमेंट कंप्लीट हो चुका है, जिसका पेमेंट स्टेटस अपडेट हो चुका है, सक्सेसफुल हो चुका है, वो अपना एग्जाम सिटी वगैरह सेलेक्ट करके पूरा जो आपका फाइनल मतलब पेज का प्रिंट आउट आपको जो सेव करना होता है सबमिट करने के बाद, वो आप जरूर कर लेना, क्योंकि अगर आपने प्रिंट आउट मतलब सेव नहीं करा, मतलब ये है कि आपने अपना फॉर्म कंप्लीट नहीं करा, और अगर ऐसा होगा तो आपका एडमिट कार्ड जनरेट नहीं होगा। ठीक है, मान लो अगर आपने पेमेंट कर दी, पेमेंट करने के बाद आपने एग्जाम सिटी चूज करके सबमिशन नहीं करा, पूरे फॉर्म को कंप्लीट नहीं करा, तो आपका एडमिट कार्ड जनरेट नहीं होगा। इसलिए पूरा फॉर्म कंप्लीट करना जरूरी है। तो उसमें जितने भी सेवन एट स्टेप्स जो भी हैं आपके, उन सब में जो है मतलब वो सारे के सारे आपके कंप्लीट होने चाहिए, किसी में भी वो रेड कलर का नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो एक तो इंपॉर्टेंट अपडेट ये था आपके लिए। और दूसरी चीज थी Correction Window के रिगार्डिंग, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स करेक्शन के बारे में भी पूछ रहे थे कि करेक्शन हो पाएगा नहीं हो पाएगा, होगा तो कैसे होगा। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हो अपनी स्क्रीन के सामने पॉइंट नंबर फाइव जो है, इसमें रीजन फॉर रिजेक्शन या स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन। तो ये लिखा है कि only for candidates requiring correction during status and registration और completion of application form, only for those who had made payment, the edit panel will be available from six twelve twenty twenty three to seven twelve twenty twenty three. ठीक है, तो यानी कि जिसने पेमेंट वगैरह अपना कंप्लीट कर दिया है, बाकी जिसको करेक्शन करना होगा वो यहाँ पर जो है करेक्शन कर पाएंगे, जिनका मतलब फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। तो 6 दिसंबर से लेके 7 दिसंबर के बीच में विंडो ओपन होगी। 6 दिसंबर को मतलब मॉर्निंग में आप 10-11 बजे के बाद आप ट्राई कर सकते हो, करेक्शन का ऑप्शन वहां पर आ जाएगा। और एक चीज ये ध्यान रखना कि करेक्शन का ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ आपको एक बार दिया जाएगा, यानी कि वो जो नीचे एडिट का एक ऑप्शन आता है, अभी तो वो एक्टिव नहीं है because correction window 6 दिसंबर को ओपन होगी। तो एडिट पर जब आप क्लिक करोगे 6 दिसंबर को, जब वो विंडो ओपन हो जाएगी 6 से 7 के बीच में, तो आप एक चीज ये ध्यान रखना कि आपको करेक्शन का मौका सिर्फ एक बार दिया जाएगा, यानी कि एक बार आपने करेक्शन करके सबमिट दोबारा से कर दिया तो आप सोचो कि दोबारा से मैं उसको करेक्ट कर पाऊं तो फिर वो किसी भी हाल में नहीं होगा। ठीक है, तो इसलिए सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट ये है कि एक बार अपना फॉर्म जिन्होंने कंप्लीट कर लिया है वो एक बार अपना फॉर्म बहुत अच्छे से चेक कर लें, क्योंकि अगर कुछ भी गलती होती है, कुछ भी मिसमैचिंग होती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, तो आपने कितना भी अच्छा परफॉर्म किया हो अपने एंट्रेंस एग्जाम, स्किल टेस्ट, इन सब में आपको जो है वहां पर ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिलेगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कुछ भी मिसमैचिंग मिलती है उनको तो वो आपको रिजेक्ट कर देंगे एंड फिर आपका जो कैंडिडेचर है उसको आपको कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जिन्होंने भी फॉर्म अपना कंप्लीट कर लिया, प्लीज फॉर्म के प्रिंट आउट निकाल लो एक बार, क्योंकि फॉर्म का प्रिंट आउट आपको सेव करके तो रखना ही है और हो सकता है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे भी मांगा जाएगा, ठीक है। तो वो जो फॉर्म का प्रिंट आउट है उसमें अपनी जितनी भी डिटेल्स हैं उनको प्लीज एक बार चेक कर लेना। मोस्ट इंपॉर्टेंट देखो क्या है, आपका नेम, आपका फादर नेम, आपके डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, ये जो है मतलब डिटेल्स और आपका खुद का नाम, ये चार ऐसी डिटेल्स हैं जिसमें आपकी कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। और इनकी जो एग्जैक्ट स्पेलिंग वगैरह जो भी है नेम वगैरह की, वो आपकी क्लास टेंथ की मार्कशीट से मैच होनी चाहिए। अगर नहीं होती है तो फिर उस टाइम पे जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, क्योंकि आपकी क्लास टेंथ की मार्कशीट और सर्टिफिकेट से किया जाता है, ये जो बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है उसके बेसिस पे, ठीक है, तो उसमें कुछ भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। बाकी जो भी आपने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरी है या एक्सपीरियंस वगैरह से डिटेल्स भरी है उसमें भी कुछ गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। मान लो आपका एक्सपीरियंस सिक्स मंथ्स का, आपने वन ईयर का कर दिया, ठीक है। और बाकी छोटी मोटी चीजें जैसे एड्रेस वगैरह हो गया, तो इनमें छोटी मोटी मिस्टेक हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, इनसे इतना फर्क नहीं पड़ता। बाकी वो जो था आपका कोर्स की स्टार्ट डेट वगैरह, उससे भी इतना कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि स्टार्ट डेट वगैरह मार्कशीट में कहीं दी नहीं होती है, मतलब मार्कशीट में दी होती है फाइनल जब आपका कोर्स हो जाता है तो कंप्लीशन डेट दी होती है, स्टार्ट डेट कहीं नहीं दी होती, तो उसमें ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो भी जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर ये लिखा है कि applicants may note that further correspondence will not be entertained in this regard. Change in reservation categories post applied is not allowed once registration fees are submitted, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये लिखा है कि भाई कैटेगरी जो है वो आप यहाँ पर चेंज नहीं कर सकते, मतलब ये है कि आपकी कैटेगरी जनरल थी, आपने ओबीसी सेलेक्ट कर दी या एससी कर दी, या आपकी ओबीसी थी आपने एससी जनरल जो भी कर दी, वो चेंज नहीं होगी, ठीक है। तो ये है कि आपकी कोई भी कैटेगरी हो, आपने जनरल कैटेगरी सेलेक्ट करी है तो एक बार को चलता है वो, क्योंकि आपने मान लो अच्छे नंबर ला दिए और आपको जनरल कैटेगरी से सीट मिल जाती है, आपने वो वाली कट ऑफ क्लियर कर ली यहाँ पे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपने एससी कैटेगरी डाली थी लेकिन एक्चुअली में आपकी कोई और कैटेगरी है या ओबीसी कैटेगरी है, तो फिर यहाँ पर आपको प्रॉब्लम होगी, तो यहाँ पर आपका काम नहीं चल पाएगा, because अगर आपने एससी कैटेगरी वहां पर डाली है तो आपको एससी कैटेगरी का सर्टिफिकेट वहां पे शो करना होगा। बाकी कैटेगरी सर्टिफिकेट से रिलेटेड ऑलरेडी मैं अपनी एक वीडियो बना चुका हूं इसके ऊपर, वो बहुत इंपॉर्टेंट है because यहाँ पर कैटेगरी सर्टिफिकेट ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के केस में सेंट्रल वाला चलेगा, ठीक है। और बाकी उसकी एक डेट भी दी हुई है कि इस डेट के बाद का ही बना होना चाहिए। अगर आपका पुराना सर्टिफिकेट है तो आपको रिन्यू करवा लेना चाहिए, अभी भी अगर आप रिन्यू करवा लोगे तो वो चल जाएगा। उस वीडियो का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, जाके एक बार प्लीज चेकआउट कर लो, अदरवाइज बाद में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बाकी Correction Window जब वो स्टार्ट हो जाएगी तब मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो चैनल पर अगर आप नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लो, और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर सकते हो जिन्होंने इसके लिए फॉर्म फिल किया है। Okay, so thank you and have a nice day.